हेलो एवरीवन, जैसा कि आपको पता है कि क्लास एलेवेंथ के विषय जीव विज्ञान के चैप्टर सेकंड जीव जगत का वर्गीकरण के अंतर्गत आ, मैंने आपको विटकर के द्वारा दिए गए पांच पंच जगत पद्धति के आ, पांचों जगत के गुणों के बारे में बताया। पांचों जगत जो विटकर ने दिया तो उसके क्या क्या कैरेक्टर होना चाहिए कि आप उसको अलग अलग उन ग्रुपों में रखोगे। और पांच जगत कौन कौन से हैं? पांच जगत थे Monera, Protista, Fungi, Plantae and Animalia. पिछले वीडियो में हमने आ, कवक के बारे में पढ़ा, फंजाई अर्थात तीसरा किंगडम, तीसरा जगत फंजाई। चौथा जगत हमने पादप के बारे में जाना थोड़ा सा, जो कि आगे हम थर्ड चैप्टर में विस्तार से पढ़ेंगे। और पांचवा जंतु जगत के बारे में थोड़ा सा पढ़ा, जो कि हम चौथे चैप्टर में विस्तार से पढ़ेंगे। आज हम ले रहे हैं एक असामान्य जीव जो ना तो लिविंग है और ना ही नॉन लिविंग। उसको अभी तक जीवन की, सजीव की पूरी तरह से सजीव परिभाषित नहीं किया जा सकता। असल में वह इस प्रकार का जीव है, इस प्रकार का कारक कह सकते हैं है जो होस्ट, होस्ट का मतलब ऐसी कोशिका जिससे हम न्यूट्रिशन ले सकते हैं, पोषण ले सकते हैं, जो होस्ट कोशिका के अंदर जाकर के जीवित हो जाती है, अपने आप को प्रतिकृत करना शुरू कर देता है, वृद्धि करना शुरू कर देता है, वृद्धि नहीं कह सकते, गुणन करना शुरू करता है, है ना। एक कोशिकीय जीव नहीं है ये, क्योंकि इसका कोशिका पूरी तरह से विकसित नहीं, ये प्रोकैरियोटिक में भी इसको नहीं रखा जा सकता क्योंकि अभी तक सजीव होने की पूरी तरह से इसकी तथ्यों को एक्सेप्ट नहीं किया गया है, क्योंकि होस्ट कोशिका के बिना इसका कोई अस्तित्व नहीं है। किसी भी होस्ट कोशिका के बिना यह अपने आप का गुणन नहीं कर सकता, अपने आप को प्रतिकृत नहीं कर सकता, अपनी कॉपी नहीं बना सकता खूब सारा। लेकिन जैसे ही एक होस्ट कोशिका, एक कोशिका मिलती है, उसके अंदर ये घुस जाते हैं, उसके केंद्रक के अंदर अपना जेनेटिक मटेरियल, अपना आनुवंशिक पदार्थ डाल देते हैं और वो कोशिका फिर उनके अनुरूप कार्य करना शुरू कर देती है और इनका गुणन होना शुरू हो जाता है। तो हम आज पढ़ रहे हैं विषाणु वायरस के बारे में। ओके, विषाणु वायरस के बारे में विटिकर द्वारा जो पांच जगत वर्गीकरण दिया गया था, है ना, वर्गीकरण में लाइकन व अकोशिकीय जैसे वायरस, वायराइड, प्रियोन्स, इनका उल्लेख नहीं किया अभी तक। अभी तक विटिकर ने इन चीज़ों का उल्लेख नहीं किया। वायरस का नाम वर्गीकरण में नहीं है, क्यों?
क्योंकि इनका जीवन या कह सकते हैं यह वास्तविक जीवन नहीं है, इनका जीवन वास्तविक नहीं है। ओके, तो जैसे ही इनको अपने कार्य प्रणाली को करने के लिए एक होस्ट कोशिका चाहिए होती है इसमें। ओके, तो ये किसी भी सजीव के अंदर घुस के उसकी ही कोशिका को, उसकी कोशिका की मशीनरी को ही अपने लिए इस्तेमाल करता है और अपनी प्रतिकृति बनाना शुरू कर देता है। अर्थात कह सकते हैं जो भी कोशिका है जिसमें ये वायरस घुस जाता है उस कोशिका को वायरॉइड कोशिका कह देते हैं कि यह कोशिका क्या हो गई, संक्रमित हो गई वायरस से। ओके, वायरस से होने वाली कई बीमारियां आपने पढ़ी होंगी। वायरस से होने वाली बीमारियों में मम्स है, चेचक है, इन्फ्लुएंजा है, मानव में एड्स है, है ना, पौधों में मोज़ेक, पौधों में मोज़ेक, पत्तियों का मुड़ना, कुन कुंचाना, पीला होना, है ना, बौनापन होना, उनकी वृद्धि रुक जाना वायरस के कारण, ये वायरस के लक्षण हैं, ये बीमारियां पूछी जाती हैं। ओके, देखिए वायरस के अंदर ये जो इसका आनुवंशिक पदार्थ होता है, डीएनए भी हो सकता है, आरएनए भी हो सकता है आ, किसी वायरस में, लेकिन दोनों नहीं हो सकते साथ, डीएनए और आरएनए। ओके, प्राय पादप वायरस में एक लड़ी वाला आरएनए होता है, सिंगल हेलिक्स आरएनए, जबकि जंतु में दोनों ही तरीके के हो सकते हैं, सिंगल और डबल हेलिक्स आरएनए भी पाया जा सकता है और डीएनए भी। ओके, अब बैक्टीरियल वायरस और जीवाणुभोजी वायरस जो होते हैं ये प्राय दोहरी लड़ी वाले होते हैं, दोहरी लड़ी यानी डबल हेलिक्स डीएनए के बने होते हैं। ओके, अब इनका आवरण कैसा होता है, देखिए प्रोटीन के आवरण के बने होते हैं जिसे कैप्सीड कहते हैं, और इस पे छोटी-छोटी उपइकाइयाँ लगी होती हैं जिसे कैप्सीमर्स कहते हैं। यह जो चित्र देख रहे हैं वो टोबैको मोज़ेक वायरस का है, पत्तियों में होने वाला टोबैको रोग से का। इसमें ये जो छोटे-छोटे देख रहे हैं यह छोटी-छोटी उपइकाइयाँ कैप्सोमियर कहलाता है, छोटी-छोटी उपइकाइयाँ ये कैप्सोमियर कहलाता है, और ये सारे कैप्सोमियर से मिलकर के कैप्सीड बनता है जो कि प्रोटीन का एक आवरण है। देखिए कैप्सीड क्या है, प्रोटीन का आवरण, लेकिन कैप्सीड ही वो संरचना है जो आरएनए या डीएनए न्यूक्लिक एसिड, वायरस के न्यूक्लिक एसिड को संरक्षित या सुरक्षित रखती है। तो देखिए ये है डीएनए या आरएनए, इसमें चूँकि टोबैको मोज़ेक वायरस है इसमें आरएनए होता है या डीएनए भी हो सकता है, तो यहाँ आरएनए है। इस आरएनए को सुरक्षित रखने का काम कैप्सीड का है। कैप्सीड क्या है, इसको सुरक्षा रखने वाली प्रोटीन का एक आवरण, और इसकी छोटी-छोटी उपइकाइयों को क्या कहते हैं, कैप्सोमियर। ओके, तो कैप्सीड एक प्रोटीन का आवरण है जो आनुवंशिक पदार्थ को सुरक्षित और संरक्षित रखती है वायरस के। ओके, तो ये वायरस की एक टोबैको मोज़ेक वायरस की संरचना है। ओके, देखिए, इनका आकार कुंडलित भी हो सकता है और ज्यामिति, बहुफलक ज्यामिति के रूप में भी हो सकता है। यह टोबैको मोज़ेक वायरस वायरस है जो पत्तियों में होता है और ये जीवाणु भोजी है। ओके, जीवाणुओं को जब वायरस के द्वारा वायरस के द्वारा वायरस ग्रस्त कर देता है, जीवाणु में घुस जाता है और जीवाणु को इन्वेड कर देता है तो बनता है जीवाणु भोजी। तो आकार इनका कुंडलित भी हो सकता है और बहुफलक ज्यामिति के रूप में भी हो सकता है। ओके, अच्छा, अगर बात करते हैं वायरस के अर्थ का, वायरस का अर्थ का मतलब ही होता है विष या विषैला तरल। ओके, देखिए, अगर टोबैको मोजेक के बारे में बात करें तो डिमित्री इवानोव्स्की ने तंबाकू में मोजेक रोग रोग के रोगाणुओं को पहचाना। ये तंबाकू के पत्तियों में होता है टोबैको मोजेक रोग, और जिसे वायरस का नाम दिया। इसको जब नापा तो ये बैक्टीरिया से भी छोटे थे। ये नाप में, आकार में बैक्टीरिया से भी छोटे थे, क्योंकि ये बैक्टीरिया प्रूफ जो फिल्टर थे उससे भी बाहर निकल गए। बैक्टीरिया प्रूफ फिल्टर जो आता है वो बैक्टीरिया को रोक लेता है। ऐसा फिल्टर, ऐसा कपड़ा, ऐसा छन्नी कह सकते हैं जिससे बैक्टीरिया रुक जाता है। तो उस छेद से भी ये निकल गए, तो सोचिए जब बैक्टीरिया जिससे नहीं निकल रहा उससे ये निकल रहे तो ये कितने छोटे होंगे। तो ये आकार में बैक्टीरिया से भी छोटे थे। ओके, और और एम डब्ल्यू बेजेरिनेक ने ये देखा कि जो संक्रमित तंबाकू के पौधे थे उनसे जो रस निकल रहा था, संक्रमित तंबाकू के पौधे से, संक्रमित यानी जो वायरस से संक्रमित हो गए थे, उनसे जो रस निकल रहा था वो स्वस्थ पौधे को भी संक्रमित कर रहे थे, और उनसे जो रस निकल रहा था उससे संक्रमण जीवन तरल कहा गया, या कन सॉरी कंटेजियम वाइनम फ्लूइड कहा गया उसे, है ना, संक्रमित जीव, जीवित तरल कहा गया। अच्छा, डब्ल्यू एम स्टेनले ने बताया कि जो वायरस होते हैं वो दानेदार होते हैं, उनकी स्ट्रक्चर कुछ ऐसी देखिए, रवेदार होते हैं, और रवे का मुख्यतः कारण प्रोटीन होता है, और प्रोटीन के बने हुए मैंने आपको बताया ये क्या करते हैं, होस्ट कोशिकाओं में घुस जाते हैं और होस्ट कोशिकाओं को निष्क्रिय कर देते हैं और अपनी अपने अनुसार उनको अपने प्रतिकृत होने के लिए उनका इस्तेमाल करते हैं। तो वायरस अल्पजीवी परजीव हैं। ओके, तो आ, आ, अंत में सीधी सी बात यही है कि वायरस एक ऐसे परजीव हैं जिनका जीवन वास्तविक नहीं है, अकोशिकीय जीव हैं। ये होस्ट या मेजबान कोशिकाओं को संक्रमित करके अपने प्रकृत अपने प्रतिकृत करने के लिए मशीनरी की तरह उपयोग करते हैं। आनुवंशिक पदार्थ इनमें होता है, इनमें आनुवंशिक पदार्थ डीएनए भी हो सकता है और आरएनए भी हो सकता है, सिंगल हेलिक्स भी हो सकता है और डबल हेलिक्स भी। पादपों को जो संक्रमित करने वाले वायरस हैं वो सिंगल हेलिक्स आरएनए के होते हैं, और जंतुओं को संक्रमित करने वाले जो होते हैं वो सिंगल और डबल हेलिक्स आरएनए भी हो सकते हैं और डीएनए भी हो सकते हैं। ओके, तो वायरस के बाद हम नेक्स्ट ले रहे हैं टॉपिक वायरॉइड, ऐसी संरचना जिसमें आरएनए और प्रोटीन के स्तर का अभाव होता है। तो जो वायरस जिनमें आरएनए और प्रोटीन का अभाव होता है उनको वायराइड कहते हैं। तो नेक्स्ट टॉपिक हमारा है वायराइड। ओके, देखिए इसकी खोज की थी टी ओ डाइनर ने। ओके, उन्होंने देखा वायरस से भी छोटा, एक ऐसा संक्रामक कारक जो वायरस से भी छोटा है। ओके, इसके कारण एक रोग होता है जिसको कहते हैं पोटैटो स्पिंडल ट्यूबर, और इनमें आरएनए और प्रोटीन के स्तर का क्या होता है, अभाव होता है। लेकिन वायरस में नहीं होता, वायरस में आरएनए और अभी मैंने बताया प्रोटीन का स्तर कैप्सिड पाया जाता है, और इनमें चूंकि अभाव होता है इसीलिए इनको नाम दिया गया वायराइड। तो वायराइड के आरएनए का आणविक भार बहुत ही कम होता है वायरस की तुलना में। ओके, तो viroid potato timber potato spindle tuber नामक रोग और वायरस से भी छोटा होता है, आरएनए और प्रोटीन के स्तर का अभाव होता है और आणविक भार इसके आरएनए का कम होता है, किससे, वायरस से। ओके, और इसीलिए इसका नाम वायराइड है। नेक्स्ट हमारे पास है प्रियोन्स और प्रोसेंक। नेक्स्ट है प्रोसेंक और प्रियोन्स। देखिए चिक-, आधुनिक चिकित्सा में एक ऐसी बीमारी, संक्रामक बीमारी पाई जाएगी जो पाई गई जो न्यूरोलॉजिकल बीमारियां थी और असामान्य रूप से फोल्ड प्रोटीन वाले कारकों द्वारा पाई जाती हैं। फोल्ड जो प्रोटीन होती हैं उनके कारकों द्वारा होने वाली थी। कारकों का आकार जो था वायरस के आकार के समान था, इसलिए इनको प्रोसंग कहा गया, क्योंकि वायरस के आकार के समान ही उनका आकार था, इसलिए उनको प्रोसंग कहा गया या प्रियोन्स कहा गया। ओके, सामान्यतः सबसे प्रमुख जो बीमारियां जो लेखनीय हैं वो बीमारी जो प्राणियों में होने वाली है वो है बोवाइन स्पंजीफॉर्म, जो प्रोसेंग द्वारा प्राणियों में होने वाले सबसे उल्लेखनीय जो बीमारी है वो है bovine spongiform encephalopathy. Bovine spongiform encephalopathy मवेशियों में होता है मेडगांव रोग कहा जाता है, और मनुष्यों में क्रूट्स सॉरी क्रूट्सफेल्ड जेकब रोग। ये प्रियोन्स के द्वारा होने वाली बीमारियां हैं। आपके इतना ही दिया गया है, एक फोल्ड होने वाले प्रोटीन के कारकों को द्वारा होने वाली रोग है, तो ये, ये भी वायरस के आकार के समान है, इसीलिए वायरस के बारे में हमने पढ़ते वक्त इसको डाला। ओके, आपकी बुक में इसको डाला गया है। नेक्स्ट लास्ट टॉपिक आपके इस चैप्टर का है जीव जगत वर्गीकरण का लाइकन। लास्ट टॉपिक है लाइकन। लाइकन के बारे में वैसे तो हम पढ़ चुके हैं, लेकिन फिर भी हल्का सा मैं आपको बता देती हूँ लाइकन। देखिए लाइकन जो है वो फंगस और एल्गी दोनों की संरचना से, दोनों के मिलने से जो बनने वाली संरचना है उसको कहते हैं लाइकन। ओके, यानी कि स्वपोषी और परपोषी दोनों एक साथ इसमें रहते हैं, सहजीवी सहवास करते हैं। ओके, तो लाइकन शैवाल और कवक के सहजीवी सहवास से बनता है, या कह सकते हैं पारस्परिक उपयोगी सहवास है। लाइकन में शैवाल जो होता है घटक, वो शैवाल शैवालांश कहलाते हैं और कवक के घटक माइकोबायोंट या कवकांश कहलाते हैं। एक स्वपोषी होता है, जो शैवाल होता है वह सहपोषी है। शैवाल और प्लस कवक दोनों मिलके लाइकन बनाते हैं। यह स्वपोषी है और ये परपोषी है। यह स्वपोषी है, अपना खाना स्वयं बनाता है, प्रकाश संश्लेषण करता है, लेकिन ये परपोषी है, ये शैवाल पे अपने भोजन के लिए आश्रित रहता है। तो दोनों सह सहजीवी कैसे हैं? यह पानी का अवशोषण कर सकता है, कवक पानी का अवशोषण करता है और शैवाल को देता है भोजन बनाने के लिए। ओके, तो इनका सहवास इतना घनिष्ठ होता है कि यदि प्रकृति में लाइकेन को देख लो तो यह अनुमान लगाना असंभव है कि दोनों अलग-अलग जीव हैं, एक साथ रहते हैं। लेकिन लाइकन प्रदूषण के बहुत अच्छे संकेतक हैं। जहाँ प्रदूषण, वे प्रदूषित क्षेत्र में नहीं उगते, जहाँ प्रदूषण होगा वहाँ नहीं उगेंगे, तो इससे पता चल जाएगा कि भाई यहाँ प्रदूषण नहीं है, तो प्रदूषण वाले क्षेत्र में ये नहीं उगते। ओके, तो यह सहजीवी का एक उदाहरण है जो हम पहले भी पढ़ चुके हैं। आज आपके जीव जगत के वर्गीकरण का यह लास्ट टॉपिक था और नए चैप्टर के साथ हम अपने अगली वीडियो में मिलेंगे। आज के लिए इतना ही, thank you.